इंडियन सेलिब्रिटीज को इंडिया में जितना भाव और प्यार मिलता है, उतना ही फॉरेन कंट्रीज में जिल्लत भी सहनी पड़ती है। इट्स ऑलमोस्ट एज इफ इनका रियल स्ट्रगल ग्लोबली रिकॉग्नाइज होने के लिए भी काफी दर्दनाक और ह्यूमिलिएटिंग है। इंडियन पैप्स बाहर के देशों के सेलेब्स के लिए जितने वेलकमिंग है, उतने ही फॉरेन कंट्रीज के पैप्स और मीडिया अनबॉदर्ड है with the existence of our Bollywood celebrities. ऐसे में देयर इज वन एक्ट्रेस जो ना सिर्फ बॉलीवुड बल्कि हॉलीवुड में भी अपनी छाप छोड़ चुकी हैं, मगर जब इतना काम करने के बाद भी उन्हें गलत नाम से बुलाया गया तो उनके इंडियन फैंस काफी ज्यादा भड़क गए। क्या है पूरी कहानी, आज जानेंगे इस वीडियो में। नमस्ते and hello everyone, I am Prisha और आप देख रहे हैं Uncut. priyanka Chopra जो कि इस वक्त एक ग्लोबल आइकन है, रिसेंटली उन्हें एक ब्रिटिश टीवी होस्ट ने गलत नाम से बुलाया, that too on a live telecast. ये वीडियो जब से वायरल हो रही है तब से लग तो यही रहा है कि एंडी पीटर्स जो कि एक ब्रिटिश टीवी होस्ट है, उन्होंने जानबूझकर Priyanka को चियांका चॉपफ्री एड्रेस किया। और जब से ये वीडियो Instagram पर वायरल हो रहा है, Priyanka के fans इस टीवी होस्ट पर काफी ज्यादा भड़क चुके हैं। मार्च 2024 में ब्रिटिश TV host Andy Peters London में मैडम तुसाद्स गए थे, जहां पर कई सेलिब्रिटीज के स्टैचूज बने हैं for his show Good Morning Britain. ये टीवी होस्ट मैडम तुसाद से लाइव रिपोर्ट कर रहे थे to his colleagues in studio Adil Ray and Charlotte Hawkins. जब आदिल रे ने एंडी से पूछा कि वो किसके स्टैचू के आगे खड़े हैं, तो पहले तो एंडी काफी कंफ्यूज नजर आए, जिसके बाद उन्होंने priyanka chopra को चियांका चॉपफ्री बोल दिया। ये वीडियो हाल ही में वायरल हो रहा है, जहां Priyanka के fans इस इंसिडेंट को अनएक्सेप्टेबल बता रहे हैं।
Never mind that, we're all wondering who is that next? Oh, this is Chia- Priyanka Chopra.
इस बाइट के तुरंत बाद आदिल रे जो अपने स्टूडियो में बैठे थे, उन्होंने एंडी को ये समझाया कि कैसे अगर वो किसी के स्टैचू के आगे खड़े होने वाले हैं तो उन्हें एटलीस्ट उस स्टार का नाम तो पता होना चाहिए। साथ ही Adil was kind enough to tell Andy कि वो जिनके बगल में खड़े हैं वो कोई और नहीं बल्कि priyanka chopra है, जिन्होंने हिंदी सिनेमा में बहुत बेहतरीन काम किया है और अब वो अमेरिका में भी एक जानी मानी स्टार है। इस स्टेटमेंट के बाद एंडी ने एक और प्रॉब्लमैटिक स्टेटमेंट देकर खुद के पैर पर कुल्हाड़ी मार ली। उन्होंने कहा कि कैसे वो जानते हैं कि ये एक्ट्रेस कौन है। According to Andy, Priyanka Chopra one of the Jonas brothers की बीवी है। एंडी की इस स्टेटमेंट के बाद Priyanka के fans और भी ज्यादा ऑफेंड हो गए। और सच बताऊं तो यार, अगर आप किसी इंसान के बारे में बात करने वाले हो तो knowing their name and pronouncing it correctly तो सबसे बेसिक स्टेप है। ऐसे में एंडी का Priyanka का नाम डेलिबरेटली गलत प्रोनाउंस करना कहीं ना कहीं ब्रिटिश लोगों का इंडियन सेलिब्रिटीज के लिए अनवेलकमिंग और हॉस्टाइल होना दर्शाता है। इनफैक्ट Priyanka ने अपने एक इंटरव्यू में ये तक कहा था कि उन्हें अमेरिका ने बहुत खुले दिल से एक्सेप्ट किया है, मगर ऐसे कई इंसिडेंट्स होते हैं जहां उन्हें एक रूम में जाकर खुद को इंट्रोड्यूस करना पड़ता है और उन्हें इस चीज से कोई भी दिक्कत नहीं है। जहां ये Priyanka की ह्यूमिलिटी और डाउन टू अर्थ पर्सनालिटी दिखाता है। आपका एंडी पीटर्स की इस मिसप्रोनाउंसिएशन पर क्या टेक है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड बाय द वे, ये ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि फॉरेन कंट्रीज की मीडिया और जर्नलिस्ट ने इंडियन सेलिब्रिटीज को सटली डिसरिस्पेक्ट किया हो। ऐश्वर्या राय ने जब अपनी फिल्म ब्राइड एंड प्रेजुडिस के लिए डेविड लेटरमैन को इंटरव्यू दिया था तो डेविड ने ऐश्वर्या से इंडियन कल्चर पर कुछ ऐसे सवाल पूछे थे जो ऐश्वर्या को ऑफेंड कर रहे थे। But Ash being the graceful woman she is, उन्होंने डेविड को काफी सैवेज रिप्लाईज देकर उनका मुंह बंद करवा दिया, टू एन एक्सटेंट कि इस इंटरव्यू के क्लिप्स आज तक वायरल हैं।
By the way, do you live with your parents? Is that true?
Yes.
And, and is that common in India for uh, older uh, children to live with their parents?
It's fine to live with your parents because um, it's also common in India that we don't have to take appointments with our parents to meet for dinner. So.
Oh, oh.
सिर्फ यही नहीं, आलिया भट्ट ने जब मेट गाला 2023 अटेंड किया था तो western media उन्हें ऐश्वर्या कहकर बुला रही थी for the pictures, but Alia ने सिंपली इस बात को इग्नोर करते पैप्स को अपने फोटोज दिए। बट जस्ट इमेजिन, ये किसी भी एक्टर के लिए कितना ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग होगा। सेम चीज दीपिका पादुकोण ने भी फेस करी थी ड्यूरिंग मेट, जब लोग उन्हें Priyanka Chopra के नाम से बुला रहे थे। इस इंसिडेंट पर दीपिका ने अपने एक इंटरव्यू में ये तक कहा कि कैसे ये एक रेसिस्ट रिमार्क है। दो सिमिलर स्किन कलर के लोगों के लिए ये अज्यूम करना कि वो एक ही इंसान है, western media की लैक ऑफ नॉलेज और इंटरेस्ट इन बॉलीवुड को इंडिकेट करता है। आपका इस इंसिडेंट पर क्या ओपिनियन है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो then make sure that you like, share and subscribe to this video. Also if you want कि entertainment से जुड़ी ऐसी ही खबरें आपकी फीड पे आते रहे, then you know what to do. Make sure you subscribe to Uncut.